जो भी सवाल हैं, बिना डरे मुझसे पूछ सकते हो वाजायना क्या होता है? मैं म्यूटरिस का फंक्शन क्या होता है? टोगो! ओ माइ गॉड़! इसके पैरों को देख, इसके पैरों में तो जर्मगर है झालों को रहतीत कर देख, मैं डर्E. झालों को देख, इसके अजिए्य होताहू कि अजिए, जिए टॉड़ में आधारू झालों कईरों को दो जुड़ा च toujours है झालों कि नहाहता है झाल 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 ओ इम जी टू फिल्म देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की पूरी कहानी वो भी हिंदी में और जाने कहाँ देखे सिफ्री में बगवान शिप के कटर वक्त कंती शरनमदगल की शेहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अर्श रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वाईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार्मिक चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महालने तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर् प्रेजा गया एक दूद आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए वीवेक के खिलाब पुलीस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलीस टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वह अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहां आया है ज या बेश है चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो यह समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशली नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांथी के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनोशिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है ये सावित करने के लिए कि स्कूल बहुत ही अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत का खशावाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉग्स और ये उन्हें शिक्षा के मैत्वों से संगबंदित मुद्धे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांटी अपने बेटे की वविश् की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिव द्वारा बेजी गई एक दिव्व विक्ति के रूप में प्रकट करता है वह कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पोती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए य पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो द्वारा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बर्बाद कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचिन काल में यह उनुशिक्षा भी सामल थी भीर में से किशोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त मैथून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जज्ज का अपना बेटा भी चामिल है कांती ने केस जीत लिया क्योंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांती को भुकतान दिया जाए और वीवेक के स्कूल में वापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने पडिवार का पडिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया कि रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारह पैसा देने की पेशकर्ष की तब पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्रात्थना करते हुए प्रसन्न कांती को छोड़ कर चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलिस को लेकर तो इस फिल्म को वो टीजी ब्लाटपार्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे उतक्तर हैं नेट्फिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास नेट्फिक्स का सबस्क्रिप्शन है OMG2 फिल्म देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की पूरी कहानी वो भी हिंदी में और जाने कहाँ देखे सिफ्री में बगवानशिप के कटर वक्त कंती शरनमदगल की शेहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली वीवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित वीवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बर जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महालने तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मि करने जा गया एक दूद आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए वीवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वह अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहां आया है जह चोने वाले थे तो वो कांति से मलता है और उसे बताता है कि उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वह ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गुपीनी याता में किया गया हर काम गालत य Ay centuries छिलिल नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांधी की गलती धी HOLT की खिलाब मामला दर्च करने की सला देता है कांती ने स्कूल केमिस्ट डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वह अपने बेटे की कृत्त का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो रोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानव कला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदिचिक बैक से मिली कई तुस्तकों का धारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वह ये मामला उनकी धार मिक्षभी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे हैं कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनों शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रतक्ष सला देने के लिए आ उन अग्यानी पुरूशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योनों शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला बलतकक्षा वाक रह जाता है वह उन्हें एक बहादुना और शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बड़ता है कांटी पर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉक्स और यह उन्हों शिक्षा के मैत्वों से संगबंदित मुद्दे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेशक्ष की है कांटी अपने बेटे की वविश हो लेकर वावनत तक जान में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वह उस्कषारी आपा इसे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णहे द्वारा बेजी गई एक दिव्व विक्ति की रूप में प्रकट करता है वो कांती को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए योनों शोशन का खुलासा किया है कांती के मामले में टीवी पर माध्यम से सावित किया की उपो निवेश्यों दुवारा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बर्बात कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचीन काल में योनों शिक्षा भी सामल थी भीर में से की शोड़ागया कर कहते हैं कि ये भी हस्त मैं थून करते हैं और यह कोई नहीं है जिसमें जर्ज का अपना बेटा भी शामिल है कांथी ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यह ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुकतान दिया जाए और वीविक के स्कूल में बापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्षकी तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वह कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वह प्रात्थना करते हुए प्रसन्नक आंती को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीटी रिलीस को लेक भी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में वगवान्शिप के कटर वक्त कंति शरनमदगल की शहर के प्रमुख महकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा बीवेग पूरी रात लग को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि यह बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षत ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांटिको स्कूल के चेयर मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्त में थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांटिके दोस्तों पांडे जी जो पुरे महाले तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ति चमकती है और वगवांशिप दोब भेजा गया एक दोद आता है अपने बदमाश की हत्या की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहां आया है जहाँ वो विवेक को सांतना देता है उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है, वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं, कि गोपीणी याता में किया गया हर काम गालत या अश्लिन नहीं होता, ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांथी के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्य का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई कुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लिल हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनोशिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है ये साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत ही अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरूशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा बाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुना और शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बड़ता है कांटी पॉर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉग्स और यह उन्हों शिक्षा के मैत्वों से संगबंदित मुद्दे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अप दूट उससे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णय की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिव द्वारा बेजी गई एक दिव्ववविक्ति की रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए योनोशोशन का खुलासा किया है कांटी के मामले में टीवी पर दिखाया जाने के कारण कांटी को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे आदालत में ले जाया जाता है सुनबाई में प्रणाली को बरबात कर दिया गया जिसमें वास्ता में राचल में यो निश्चा भी सामल थी भीर में से की शोचटा गया कर कहते हैं कि यह भी हंत मैंथून करते हैं और यह कोई कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वह कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वह प्रात्थना करते हुए प्रसन्नक आंती को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीटी रिलीस को लेक यहाँ जाने फिल्म की पूरी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में वगवान शिप के कटर वक्त कंती शरनमदगल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा जाने और बिवेग पूरी रात लगाता रहा हिस्त में थून करता रहा जब तक कि वह बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली बिवेग के दोस्त बताते है कि अश्रक्षित विवेग को उसके लिंग के आकार को लेकर प्रिशान के आ जाता था और कहा जाता था कि हस्तमय थून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईग्यान के शिक्षत ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांति को स्कूल के चेयर मैंन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तमय थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्योंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांति के दोस्तों पान्ने जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिति उनकी धार में चवी को खराब कर रही है वीडियो कांति की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवा पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस स्टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वो वीवेक को सांतना देता है वीवेक दो बार आत्माहत्या करने की कोशिश करता है लेकि को ये समझने के लिए श्दन पान कराने वारी माह काूधाहरन लेते हैं कि मोग पी ने याता में किया गया हर काम गालत या अश्ली नहीं होता यह स्कूल की कल्ती है कि उसे उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांती को स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद की खिलाब मामला दर्श किया जब इस तत्या का विरोवत किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारते संस्कृती में हमेशा सेक्स पर वाचित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो यह मामला उनके धार्मिक्षबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए यह सब कर रह में आप प्रतक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है यह साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत अच्छा है कांती ने विश्या से पूचा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है त तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते है जिससे पूरा अदालत का क्षा वाक रह जाता है वो उ खूल के चेर्मैंन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कशas की है कांती अपने बेटे की वविशे को ले कर वावनत तक जार में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वो एक दुर गटना के सिकार हो जाता है और जाहे तोर पर मर जाता है सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पोती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए योनो शोशन का खुलासा किया है कांती के मामले में टीवी पर दिखाये जाने के कारण कांती को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे अदालत में ले जा जाता है सुनबाई में विवेक पहली बार पहुंचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित कि उपनिवेशियो द्वारा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबाद कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचिन कार में योने शिक्षा भी सामल थी भीर में से किशोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त मैथून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जज्ज का अपना बेटा भी शामिल है कांती ने केस जीत लिया क्योंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांती को भुक्तान दिया जाए और वीविक के स्कूल में बापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का पडिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया कि रूप में कराया और मंदिर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब पास देखने के लिए एक और मरीज है और वह प्रात्थना करते हुए प्रसन्न कांती को छोड़ कर चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलिस को लेकर तो इस फिल्म को ब्लाटपर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में दे बगवान शिप के कट्टर वक्त कंती शरण मद्गल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा बीवेक पूरी रात लगाता रहा इस तमेथून करता रहा जब तक कि वह बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के अकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि एस तमेथून करने से यह बर जाएगा स्कूल में जिव वईग्यान के शिक्सक्ट ने विव तुमें थुन करते हुए एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चबी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कंती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते है क्योंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही म मेसेंजर पुली स्टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायदच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वो वीवेक को सांतना देता है वीवेक दो बार आत्माहत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा ल और उसे बताता है कि उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो यह समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अश्लील नहीं होता यह स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांती के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्य का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजन्ता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षी वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनो शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है ये साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत है अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरुशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते है जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पॉर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉक्स और ये उन्हें शिक्षा के मैद्वो से संगबंदित मुद्दे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांटी अपने बेटे की वविश द्वारा बेजी गई एक दिव्वव विक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उन्हों शोशन का खुलासा किया है कांटी के मामले मे टीवी पर दिखाय जाने के कारण कांटी को अपने गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे अदालत में ले जाया जाता है सुनबाई में विवेक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचिन कार में योन्य शिक्षा भी सामल थी भीर में से कि शोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जर्च का अपना बेटा भी शामिल है कांथी कांथी ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुक्तान दिया जाए और वीविक्त स्कूल में बापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्षकी तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वह कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वह प्राथना करते हुए प्रसन्नक आंती को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीटी रिलिस को लेकर तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो नेट्फिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास नेट्फिक्स का सब्सक्रिप्शन है OMG2 फिल्म देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की पूरी कहाने वो भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में बगवानशिप के कटर वक्त कंती शरनमदगल की शेर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अर्श रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बर जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने सीनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगन लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिं आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए वीवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहाँ वो वीवेक को सांत देता है विवेग दो बार आत्माहत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वड़ा वचा लेया जाता है जब वेश है चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान करान की इसकूल की गलती है कि उसने ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वह उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांती को स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्च करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद की खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोवत किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्त का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारते संस्कृती में हमेशा सेक्स पर वाचित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान छोने के लिए कहते हैं क्योंकि वो यह मामला उनकी धार्मिक्षबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लिल हरकत को चुपाने के लिए यह सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पार्ठक्रमों में योनों शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रतक्ष सलाह देने के लिए आता है कामिनी एक अग्यानी पुरूशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योनों शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत का क्षा बाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बतात के लिए पैसे की पेश कश्की है पनती अपने बेटे की वविश्यक ले कर वावनत्तक जान में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वह इक दूर καठ़ना कार हो जाता है जाहेतोर परमा जाता है हस्पतार में दूत उससे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णय की आलोचना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वाव विक्ति की रूप में प्रकट करता है वह कांथी को दिखात की का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे अदालत में ले जाए जाता है सुनभाई में विवक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया की उपो निवेशियो द्वारा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बरबाद कर दिया गया है जिसमें वास्ता में व्राच इंकार में योनी शिक्षा भी सामल थी, भीर में से किशोरा आ गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त मैत्वन करते हैं और ये कोई पाप नहीं है, जिसमें जज्ज का अपना बेटा भी शामil है, कांथी ने केस जीत लिया क्योंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुकतान दिया जाए और वीवेक के स्कूल में बापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्षकी तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्रात्थना करते हुए प्रसन्नकांती को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के OTT रिलीस को लेकर तो इस भी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में वगवान्शिप के कट्टर वक्त कंती शरनमदगल की शेहर के प्रमुक महकाल मंदिर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा बीवेक पूरी रात ल देकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से यह बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमें थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ति चमकती है और वगवांशिप दवारा भेजा गया एक दूद आता है अपने बदमाश के हत्याग की कोशिश के लिए वीवेक के खिलाब पुलिस शिकायत क के बाद मेसेंज़र पुलिस स्टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खěता है कि वह अपने लापता нос की शिकायदच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वह वहीवेक को सांतना देता है वीवेक दो बार आतमाहत्या करने के कोशिश करता है लेकिन मेंसेंजर द्व थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता। ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका। वो कांती को स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्च करने की सला देता है। नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है। कुछ आमल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती। मेसेंजर अक्सर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रतक्ष सला देने के लिए आता है। कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है। जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है। यह साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत है। कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है। तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरूशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है। और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए। कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है। फिर वो कहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए। जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है। वो उन्हें एक बहादुर्मा और शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं। जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी, पर्नोग्राफि, बलतकार, ड्रॉक्स और यह उन्हों शिक्षा के मैत्वों से संगबंदित मुद्दे बताते हैं। स्कूल के चेर्मेन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है। कांटी अपने बेटे की वविश्यक उले कर वावनत तक जान में फस जाता है। चेक पर हस्ताक्षर कर देता है। वह एक दुरकटना के सिकार हो जाता है और जाहित और परमा जाता है। हस्पतार में एक दूथ उससे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णय की आलोशना करता है। और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वावविक्ति के रूप में प्रकट करता है। वह कांथी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए। हुए योनो शोशन का खुलासा किया है कांथी के मामले में टीवी पर दिखाया जाने के कारण कांथी को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे आदालत में ले जाया जाता है। सुनबाई में विवेक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबाद कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचिन कार में योन शिक्षा भी सामल थी भीड में से की शोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जज्च का अपना बेटा भी चामल है कांथी ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ड को आदिश दिया गया कि योन शिक्षा को आनिवारिया बनाया जाए और कां आप में सारा पैसा देने की पेशकर्षकी तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्राथना करते हुए प्रसन अकांती को छोड़ कर चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को ओटीजी ब्लाटपर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो शरनमदगल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा बीवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक कि वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चबी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कंती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिति उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के वीवेक के खिलाब पुलीस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलीस टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहाँ वो वीवेक को सांतना देता है वीवेक दो बार आत्माहत्या करने की आए वो यह समझने के लिए स्थन्पान कराने वाली मां का उदाहरन लेते हैं कि घृपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अश्लील नहीं होता यह स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दिया और कां congratulate है कि वो उसे ठीक से मार्च दर्शन ने ही दे सका वो करने की सला देता है कांती निस कूल के केमिस्ट डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोगत किया गया कि वह अपने बेटे की कृत का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो रोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा से करने के लिए एक यदि चिक बैक से मिली कई तुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वह ये मामला उनकी धार्मिक्षभी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे हैं कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठर क्रमों में योनो शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढाने के बारे में आप प्रत्ख्र सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है ये साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरूशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पत वालत कक्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वा और शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बड़ता है कांटी पर्नोग्राफी वलतकार ड्रॉक्स और यह उन्हों शिक्षा के मैत्वों से संगबंदित मुद्दे बताते हैं स् है तोर परमा जाता है हस्पताल में एक दूत उससे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णय की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वाव विक्ति की रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पोती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उनुशोशन का खुलासा किया है कांटी के मामले में टीवी पर दिखाये जाने के कारण कांटी को अपनी गल्ती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उस प्रनाली को बड़्स Case कर दिया गया है जिसमें वास्त में प्राचिन कार्मी व्राइश सामल था भी इस किक सोरा घ्या कर कहते हैं कि यह भी थेन करते हैं और կह कोई पापल नहीं जिसमें जर्ज का अपना बेटा भी शामिल है कांथी ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यह उन्य शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुकतान दिया जाए और वीविक्ट स्कूल में वापस लिया जाए कांथी ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पा आप बात करें इस फिल्म के OTT रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को OTT ब्लाटपर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो नेट्फिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास नेट्फिक्स का सब्सक्रिप्शन ह बिवेक ने से पहले यहां जाने फिर्म की पूरी कहानी वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में वगवानशिप के कट्टर वक्त कंती शरनमदगल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि अस्तमेथून करने से यह बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईग्यान के शिक्षत ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांति को स्कूल के चेयर्मैन ने बत जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिति उनकी धार्मिक चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है के लिए वीवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस स्टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वो वीवेक को सांतना देता है वीवेक दो बार आत्माहत्या क करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा ले आजाता है जब वे शचोने वाले थे तो वह कांति से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो यह समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मां का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी जाता में किया गया हर काम गालत या अश्लीन नहीं होता। ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका। वो कांति के श्कूल अच्छि कीषगों की खिलाब मामला दरच करने की सला देता है। कंति ने स्कूल, कैमिस्ट, डॉक्टर और खुद की खिलाब मामला दरच किया। जब इस तत्या का विरोवत किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्मभ भारते संगस्कृती में हमेशा सेक्स परवाचित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो यह मामला उनकी धार्मिक्षबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए यह सब कर रह में आप प्रतक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है यह साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत अच्छा है कांती ने विश्या से पूचा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है त तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उ स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांति अपने बेटे की वविश्यक लेकर वावनत तक जान में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वो एक दुरकटना के सिकार हो जाता है और जाहे तोर पर मर जाता है हस्पत को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उनुशोशन का खुलासा किया है कांती के मामले में टीवी पर दिखाया जाने के कारण कांती को अपनी गलती का एसास होता है और उसका इवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्त में प्राचिन कार में यह उनुशिक्षा भी सामल थी भीर में से कि शोरा गया कर कहते हैं कि यह भी हस्त मैथून करते हैं और यह कोई पाप नहीं है जिसमें जज्च का अपन के स्कूल में वापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का पडिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया की रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुलासा किया कि खोया हुए बैग उसका कांती को छोले कर चला जाता है आब बात करें टीयों को लेकर तो इस फिल्म को एप बडिशव कर दी गई है तो और आप यहने में देखें सब्सक्रीप्शन है शेहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वाईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिं आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए वीवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहाँ वो वीवेक को सांत देता है विवेक दो बार आत्महत्या करनी की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजें द्वरा वचा ले जाता है जब वे शहें चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कान्ती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्क दर्शन नहीं दे सका वो कान्ती के स्कूल अच्च किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कान्ती ने स्कूल केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्श किया जब इस तत्या का विरोट किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्य का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उन्हों ने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारते संस्कृती में हमेशा सेक्स पर वाचित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वह यह मामला उनकी धार्मिक्षबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए यह सब कर रह प्रत्खत सला देने के लिए आता है कामिनी एक्स-एक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है यह साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वह कभी अपने काम का आनद लेती है तो वह कहत उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांति का कहना है कि अगर स्कूल यूब वा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यान पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कख्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुर्मार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पॉर्नोग्राफी वलत तकजार में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वो एक दुरकटना के सिकार हो जाता है जाहेता और पर मढ़ जाता है वो प्रकत करता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उनुशूशन का खुलासा किया है कांटी के मामले में टीवी पर दिखाया जाने के कारण कांटी को अपनी गलती का है साथ होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे अदालत में ले जा जाता है सुनबाई में वीवेक पहली बार पहुंचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित कि उपनिवेशियों दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्त अपना बेटा भी शामिल है कांथी ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर को आदेश दिया गया कि यहों नलशिक्षा को आनिवारिय बना जाए और कांथी को ब और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकश की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके पास देखन के लिए एक और मरीज है और वो प्रात्थना करते हुए प्रसन अकांति को छोड़ कर चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को ओटीजी ब्लाटपर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखन चाहते हैं तो नेट्फिक्स परुड़ी में देख सकते हैं अगर आपके पास नेट्फिक्स का सुब्सक्रिप्शन है ओम जी फेले यह जाने फ्ल्म की पूरी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहां देखे से फ्री में वगवान्शिप्प के कटर वक तक कंती शरंद्मत की शेर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बर जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस तुमें थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अशलीलता के अधार पर निशकाशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महालने तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मि पीजाउ में गया एक दोथ आता है अपने बदमांश के हथ्या की कोशिश के लिए वीवे के खिलाब पुलिस शिकायदत के बाद मेसेंजर पुलिस chem है तो कि वो अपने लापता-बैक की शिकायदफ कराने के लिए वहाँ आया है जहाँ वो विवेक को सांतना देता है विवेक दो बार आत्माहत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर दुआ वचा ले आ जाता है जब वेश है चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है, वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता, ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका, वो कांती को स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है, कांती ने स्कूल, कैमिस्ट, डॉक्टर और खुद की खिलाब मामला दर्श किया, जब इस तथ्या का विरोध किया गया कि वो इलोरा, अजन्ता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है, और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है, पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए क कर रहे हैं, कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनों शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटे को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती, मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रतक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है, जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है, ये सावित करने के लिए कि स्कूल बहुत है, कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है, तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को एक महिल कि शरीर का सम्मान कैसे करना है, फिर वो कहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरुशों की तरह नहीं बनना चाहिए, जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं, जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है, वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं, जैसे ही मावला आगे बरता है, कांटी, पॉर्नोग्राफी, बलतकार, ड्रॉक्स और ये उन्हों शिक्षा के मैत्वों से संगबंदित मुद्दे बताते हैं, स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की श्वास खाने के उसके निर्णय की आलोचना करता है, और अंत में खुद को वगवानशिव द्वारा बेजी गई, एक दिव्ववविक्ति के रूप में प्रकट करता है, वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है, क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपन में ले जा जाता है, सुनबाई में विवेक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बरबात कर दिया गया है, जिसमें वास्त में व्राचिन कार में योन शिक्षा भी सामल थी, भीर में से किशोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है, जिसमें जज्च का अपना बेटा भी शामल है, कांती ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि योन शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और का प्तान दिया जाए और वीविक के स्कूल में बापस लिया जाए, कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का पड़ी चाई, उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया की रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने ख खुला सकिया की खोया हुए बैग उसका था और वीवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी, फिर वो कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्रात्थना करते हुए प्रसन्न कांती को चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को ओटीजी ब्लाटपर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो नेट्फिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पिताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक कि वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि वालों का जबाब देने से इंकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांति को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तमें थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स चोने की सला देते हैं कि उनकी धार्मिक चबी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहों करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ति चमकती है और वगवांशिप दवारा भेजा गया एक दूद आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस स्टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खह करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा लेया जाता है जब वे शह चोने वाले थे तो वो कांती से मलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो यह समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांती के स्कूल अच्छ किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कां दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स पर वाच्चित शामल थी वह इलोरा अजंता और खजुराहों मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई कुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनोशिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वार्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है ये सावित करने के लिए कि स्कूल बहुत है अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उने पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुनवार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैस अपने बेटे की वविष्यक लेकर वावनत तकजान में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वो एक दुर कट्ना करे सिकार हो जाता है और जाहे तॉर पर में जाता है तो बिश्वास खाने के उसके निरणय की आलोच चना करता है और अंत में खुद को वगवान द्वारा बेजी गई एक दिव्व विक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांती को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उनुशोशन का खुलासा किया है कांती के मामले में टीवी पर दिखाय जाने के कारण कांती को अपनी गल्ती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे आदालत में ले जाया जाता है सुनबाई में विवेक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्ता में व्राचिन कार में योन शिक्षा भी सामल थी भीर में से कि शोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जज्च का अपना बेटा भी शामिल है कांती ने केस चीद लिया क्योंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो निषिक्षा कराया और कान्थी को भुक्तान दिया जाए। वीविक्त स्कूल में वापस लिया जाए। कान्थी ने मेसेंजर को अपने परिवार का पधिफच्जय है। उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्रात्थना करते हुए प्रसन्न कांति को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलिस को लेकर तो इस फिल्म को ओटीजी ब्लैप्रम नेट्फिक कहाने वो भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में बगवानशिप के कट्टर वक्त कंती शरनमदगल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा बीवेक पूरी रात लगात करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमय थून करने से यह बर जाएगा स्कूल में जिव वई प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिति उनकी धार्मिक चबी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ति चमकती है और वगवांशिप द्वारा भेजा प्रिया एक दूत आता है अपने बदमाश के खत्तिया की कोशिश के लिए विवेग के खिलाब फलीज के वार में सेंज़र पुलीस स्टेशन में एक विवेग और कांती से मलता है और खहता है कि वह अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहां आया है जहां वो विवेक को सांतना देता है विवेक दो बार आत्माहत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा ले आ जाता है जब वेश है चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांथी के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजन्ता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षी वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनोशिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है यह साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत है अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरुशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते है जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पॉर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉक्स और ये उन्हें शिक्षा के मैद्वो से संगबंदित मुद्दे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांटी अपने बेटे की वविश द्वारा बेजी गई एक दिव्वव विक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उन्हों शोशन का खुलासा किया है कांटी के मामले मे टीवी पर दिखाया जाने के कारण कांटी को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे अदालत में ले जाया जाता है सुनबाई में विवेक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो दुआरा ने कोई पाप नहीं है जिसमें जर्ज का अपना बेटा भी चामिल है कांटी ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांटी को भुकतान दिया जाए और विवेक के स्कूल में बापस लिया जाए कांटी ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्श की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्राथना करते हुए प्रसन्नक आंति को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीटी रिलीस को ल जाने फिल्म की पूरी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में बगवान्शिप के कट्टर वक्त कंती शरण मद्गल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा और विवेग पूरी रात लगाता रहा इस्तमैथून करता रहा जब तक की वह बेहौश नहीं हो गया और कई वियाग्रा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अर्ष रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महालने तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मि आपर इजा गया एक दूद आता है अपने बदमाश की हत्या की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलीस शिकायद के बाद मेसेंजर पुलिस्टेशन में एक बिवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने ला पता बैक की शिकायद दश कराने के लिए वहाँ आ वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांथी के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनो शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है ये साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत ही अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे वर्भार किया जाना चाहिए कांती का कैना है कि अगर स्कूल यूब बहुत को यो नोश्यक्षा देते हैं तो उन्हें पता चलगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा बाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बड़ता है कांटी पर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉग्स और यह उन्हें शिक्षा के मैद्वों से संगबंदित मुद्धे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांटी अपने बेटे की वविश्य की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वाव विक्ति के रूप में प्रकट करता है वह कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पोती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ पहली बार पहुचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो द्वारा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्त में प्राचिन कार में योन शिक्षा भी सामल थी भीर में से कि शोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त मैं थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जजच का अपना बेटा बी शामल है कांति ने केस जीद लिया क्यूंटि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि योन शिक्षा को आनिवारिया बनाया जाए और का विक्क स्कूल में वापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का पड़ी चाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया की रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुलासा किया कि खोया हुए अब बात करें इस फिल्म की OTT रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को OTT प्लाटपर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो नेटफ्लिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास नेटफ्लिक्स का ओएमजी टू फिल्म देखने से पहले यहां जाने फिल्म की पूरी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में बगवान्चिप के कट्टर वक्त कंती शरनमदगल की शेहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुल की खाली बीवेक के दोस्त बताते हैं कि आश्र रक्षित पीवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता के चेयर मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हस्तुमें थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चबी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कंती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महालने तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करक की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस स्टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वह अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वह विवेक को सांतना देता है विवेक दो बार आत गालत नहीं किया है वो यह समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अश्लील नहीं होता यह स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वह उसे ठीक से मार्ग दर करने की सला देता है कांती ने स्कूल केमिस्ट डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोगत किया गया कि वह अपने बेटे की कृत्त का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो रोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वह इलोरा अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदिचिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए सब कर रहे हैं कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनोशिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अ आप प्रतक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है ये साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत है अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक ब प्रियर मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांती अपने बेटे की वविश्यक लेकर वावनत तक जान में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षर कर देता है वो एक दुरकटना के सिकार हो जाता है और जाहित और पर मर जाता है हस्पतार में एक दूट उससे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णय की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वव विक्ति की रूप में प्रकट करता है वो कांती को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पोती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए योनोशोशन का खुलासा किया है कांती के मामले में टीवी पर दिखाया जाने के कारण कांती को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे आदालत में ले जाया जाता है सुनबा वारत की शिक्साप्रनाली को बरबाद कर दिया गया है पर वास्ता तो स्कूपना बेटा वार्बाद कर दिया जाया कि यो नर्शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुक्तान दिया जाए और वीवेक के स्कूल में बापस लिया जाए कांथी ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्तर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और वीवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वह कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वह प्रात्थना करते हुए प्रसन्नक आंति को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीटी रिलीस को लेक भी कहाने वह भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में वगवान्षिप के कटर वक्त कंती शरणमदगल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के वहार एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाय गया और बताया गया बेटा बीवेग पूरी रात लगाता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अर्ष रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि अस्तमय थून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षत ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हस्तमय थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ती चमकती है और वगवांशिप द्वारा भेजा गया एक दूद आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहां आया है जहां वो विवेक को सांतना देता है विवेक दो बार आत्माहत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा ले आ जाता है जब वे शहें चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांथी के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजन्ता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षी वखील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनो शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है ये सावित करने के लिए कि स्कूल बहुत है अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरुशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते है जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पॉर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉग्स और यह उन्हें शिक्षा के मैद्वो से संगबंदित मुद्धे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांटी अपने बेटे की नए की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वव विक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए योनोशोशन का खुलासा किया है कांटी के मामले में टीवी पर दिखाये जाने के कारण कांटी को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे आदालत में ले जाया जाता है सुनबाई में वीवेक पहली बार पहुचते है और अपने शोद के माध्यम से सावित किया कि उपो निवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचिन कार में योन शिक्षा भी सामल थी भीर में से किशोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जजच का अपना बेटा भी शामल है कांती ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि योन शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांती को भुक्तान दिया जाए और वीविक के स्कूल में वापस लिया जाए कान्ती ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्श की तब दूत ने खुला सकिया की खोया हुय बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्राथना करते हुए प्रसन्न कांति को छोड़ कर चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीटी रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को वो टीजी ब्लाटपॉर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो नेट्फिक्स पर पृरी में देख सकते हैं अगर आपके पूर ब्लीस का सब्सक्रीप्शन है और यहां जाने के पूरी नेóm हो गया और कई विय आगरा की गोली खाली वीवेक के दोस्त बताते हैं कि अ श्रक्षित वीवेक को उसके लिंग के आकार को लेकर परीशान क्या जाता था और कहा जाता था प्रद्ध मैय थोन करने ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हस्तुमें थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्योंकि इससे स्कूल की चबी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कंती के दोस्तों पान्डे जी जो मंदिर की एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिति उनकी धार में चबी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लि विवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस स्टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वो विवेक को सांतना देता है विवेक दो बार आत्माहत्या करने की को वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली माँ का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता। ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांती के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिला मेशा सेक्स पर वाजचित शामल थी वह इलोरा अजंता और खजुराहों मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार मिक्षबी को धूमिल करेगा विपक्षी वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनो शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है ये सावित करने के लिए कि स्कूल बहुत ही अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत का खशावाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉग्स और यह उन्हें शिक्षा के मैद्वों से संगबंदित मुद्दे बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कश की है कांटी अपने बेटे की वविश शिफ द्वारा बेजी गई एक दिव्वव विक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उन्हों शोशन का खुलासा किया है कांटी के मा अध्यम से सावित किया कि उपनिवेशियो दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबाद कर दिया गया है जिसमें वास्त में प्राचिन कार में योन्योशीक्षा भी सामल थी भीर में से कि शोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और यह कोई पाप नहीं है जिसमें जजस्ट का अपना बेटा भी कांति केस जीट लिया क्यूक llev में त्योंगी उसका इलाज किया की रूपևक कराया और दूत आप में सारा पैसा देने की पेशकर्षकी तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वो कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वो प्राथना करते हुए प्रसन अकांति को छोड़ कर चला जाता है अब बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलीस को लेकर तो इस फिल्म को ओटीजी ब्लाटपर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो शरनमदगल की शहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकार है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा बीवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक कि वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अर्श रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांति को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्त में थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्योंकि इससे स्कूल की चबी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांति के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिती उनकी धार्मिक चबी को खराब कर रही है वीडियो कांति की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ति चमकती है और वगवांशिप दोवारा भेजा गया एकदूद आता अपने बदमाश की हत्याग की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलीस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलीस टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायत दच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वो विवेक को सांतना देता विवेग दो बार आत्महत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा लेया जाता है जब वेश है चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का माड़ीद्ही नियाता में किया गया हर काम गालत या अश्लील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दिया और कांती की गलति है कि वो उसे ठीक से मार्ण दर्शन नहीं दे सका वो कांती को स्कूल इस तथ्या का विरोवध क्या गया कि वो अपने बेटे की कृत्र का बचाप करके सिर अल्शता को बरावा दे रहे हैं तो उन्हों ने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाचीत शामल थी वह इलोरा अजंता और खजुराहों मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षी वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे हैं कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनोशिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी न साबित करने के लिए कि स्कूल बहुती अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरूशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूवा लड़कों को योन शिक्षा देते हैं तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो कहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहि करता है कांटी पॉर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉग्स और यह उनों शिक्षा के मैद्वों से संगबंदित मुद्य बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेशकर की है कांटी अपने बेटे की वविश्यक उले कर वावनत तक जा करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वाव विक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांटी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने अपने परिवार के सामने अपने साथ हुए यह उनों शोशन का खुलासा किया है कांटी के मामले में टीवी पर दिखाये जाने के कारण कांटी को अपनी गलती का एसास होता है और उसका पुनरजनम होता है और उसे अदालत में ले जाया जाता है सुनबाई में विवेक पहली बार पहुचते हैं और अपने शोध के माध्यम से स उपनिवेशियों दुआरा ने भारत की शिक्षा प्रणाइली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्ता में प्राचिन कार्मे योन्र शिक्षा भी सामल थी हम भीर में से कि सोरागया कर कहते हैं कि यह भी हस्त मेह थोन करते हैं और कुई पाप नहीं है जिसमें जर्ज का अपना बेटा भी शामिल है कांथी ने केस जीत लिया क्योंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि यो ने शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुकतान दिया जाए और वीविक के स्कूल में बापस लिया जाए कांथी ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्श की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पा अब बात करें इस फ़ल्म की OTT रिलिस को रेकर तो इस फ़ल्म को OTT ब्लाइपार्म नेट फ्लिक्स पर रिलिस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो नेट्फिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास नेट्फिक्स का सब्सक्रिप्शन है OMG2 फिल्म देखने से पहले यहां जाने फिल्म की पूरी कहाने वो भी हिंदी में और जाने कहा देखे सिफ्री में बगवानशिप के कटर वक्त कंती शरनमदगल की शेर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगन लोगों और दवायों को अनंत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चवी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निशकाशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्यूंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महालने तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर् पेजा गया एक दोद आता है अपने बदमाश की हट्या की कोशिश के लिए वीवेक के खिलाब पुलीस शिकायद के बाद मेसेंजर पुलीस टेशन में एक वीवेक और कांती से मलता है और खहता में कि वह अपने लापता बैक की शिकायद दच कराने के लिए वहां आया है जहां वो विवेक को सांतना देता है। विवेक दो बार आत्महत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वरा वचा लेया जाता है। जब वे शहें चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है। वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशलील नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांथी की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्च दर्शन नहीं दे सका वो कांती को स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्च करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद की खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोवत किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्मभ भारते संस्कृती में हमेशा सेक्स पर वाचित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वह यह मामला उनकी धार्मिक्षबी को धूमिल करेगा विपक्षिव वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए यह सब कर रह में आप प्रतक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वर्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में पड़ता है यह साबित करने के लिए कि स्कूल बहुत अच्छा है कांती ने विश्या से पूचा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है त तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा वाक रह जाता है वो उ हे खूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेश कषग की है कांति अपने बेटे की वविश्यक हो ले कर वावनत तक जैन में फस जाता है और चेक पर हस्ताक्षरव कर देता है वो एक दुर्ग अब्गटना का सिकार हो जाता है और जाहरら पर मय जाता है अस्पताल में दूत उससे मिलने आता है जो विश्वास खाने के उसके निर्णए की आलोच ना करता है और अंत में खुद को वगवानशिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वावविक्ति के रूप में प्रकट करता है वह कांती को दिखाता है कि उसके प्रयास सामन कांती क मामले क्bonsवास ने ब्वेंगे को रहे है जाता है और प्लबיל में पिहली बार पहुछते हैं और अपने शोद के माद्यम से सावित किया की उपुनीवेशियो दुवारा ने भारत की शिक्षा प्रनाली को बर्बाद कर दिया गया है, जिसमें वास्त ने केस जीट लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि योन शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और कांथी को भुकतान दिया जाए और वीवेक के स्कूल में बापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का परिचाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया के रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खुला सकिया कि खोया हुए बैग उसका था और विवेक से उसे अपने पास रखने के लिए कहा जिसके अंदर सांगस्क्रितिक और धार्मिक पुस्तके थी फिर वह कहता है कि उसके पास देखने के लिए एक और मरीज है और वह प्राथना करते हुए प्रसन्नक आंती को छोड़ कर चला जाता है आप बात करें इस फिल्म के ओटीजी रिलीस को लेकर इस फिल्म को टीजी ब्लैक्पॉर्म नेट्फिक्स पर रिलीस कर दी गई है तो अगर आप इसे फ्री में देखना चाते हैं तो नेट्फिक्स पर प्री में देख सकते हैं अगर आपके पास का सब्सक्रिप्शन है OMG2 फिल्म देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की पूरी कहानी वो भी हिंदी में और जाने कहाँ देखे सिफ्री में बगवानशिप के कटर वक्त कंती शरनमदगल की शेहर के प्रमुक महाकाल मंदीर के बाहर एक दुकान है एक दिन उन्हें हस्पताल में बुलाया गया और बताया गया कि उनका बेटा विवेक पूरी रात लगाता रहा इस्तमेथून करता रहा जब तक की वो बेहोश नहीं हो गया और कई वियागरा की गोली खाली विवेक के दोस्त बताते हैं कि अश्रक्षित विवेक को उसके लिंक के आकार को लेकर परिशान किया जाता था और कहा जाता था कि हस्तमेथून करने से ये बढ़ जाएगा स्कूल में जिव वाईगान के शिक्षक ने विवेक के सवालों का जवाब देने से इनकार कर दिया जिसके कारण उन्हें संदीगने लोगों और दवायों को अनत हस्पताल जाना परा कांती को स्कूल के चेयर्मैन ने बताया कि विवेक का स्कूल से शौचले में हैस्तुमे थुन करते वे एक वीडियो चल रहा है क्यूंकि इससे स्कूल की चबी प्रभावित हो रही है विवेक को अश्लीलता के अधार पर निश्काशित कर दिया गया है कांती के दोस्तों पांडे जी जो मंदिर के एक अमीर पुजारी है उन्हें शहर चोने की सला देते हैं क्योंकि स्थिती उनकी धार मिक्चवी को खराब कर रही है वीडियो कांती की पत्नी और बेटी और उनके पूरे महाले तक पहुँच जाता है उन्हें समाज में शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है तबाहो करकंती मदद के लिए वगवांशिप से प्राथना करती है तब ही मंदिर में एक दिव्य शक्ती चमकती है और वगवांशिप द्वारा भेजा गया एक दूत आता है अपने बदमाश के हत्या की कोशिश के लिए विवेक के खिलाब पुलिस शिकायत के बाद मेसेंजर पुलिस टेशन में एक विवेक और कांती से मलता है और खहता है कि वो अपने लापता बैक की शिकायदच कराने के लिए वहाँ आया है जहां वो विवेग को सांतना देता है विवेग दो बार आत्महत्या करने की कोशिश करता है लेकिन मेसेंजर द्वड़ा वचा ले आ जाता है जब बेश है चोने वाले थे तो वो कांती से मिलता है और उसे बताता है कि उसके बेचे ने कुछ भी गलत नहीं किया है वो ये समझने के लिए स्थन पान कराने वाली मा का उदाहरन लेते हैं कि गोपीनी याता में किया गया हर काम गालत या अशली नहीं होता ये स्कूल की गलती है कि उसने उसे ठीक से शिक्षा नहीं दी और कांती की गलती है कि वो उसे ठीक से मार्ग दर्शन नहीं दे सका वो कांती के स्कूल अच्छी किशकों की खिलाब मामला दर्श करने की सला देता है कांती ने स्कूल, केमिस्ट, डॉक्टर और खुद के खिलाब मामला दर्च किया जब इस तत्या का विरोध किया गया कि वो अपने बेटे की कृत्व का बचाप करके सिर्फ अल्श्रिलता को बरावा दे रहे हैं तो उडोने आदालत में ये बात रखी कि सनातन धर्म भारतिय संस्कृति में हमेशा सेक्स परवाच्चित शामल थी वो इलोरा, अजंता और खजुराहो मंदिरों के अंतरंग मानवकला नक्षाशी की दिखाता है और अपने मामले को सिकार करने के लिए एक यदि छिक बैक से मिली कई पुस्तकों का उधारन देता है पांडे जी कांती को अपना दिया हुआ घर और दुकान चोहने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ये मामला उनकी धार्मिक्चबी को धूमिल करेगा विपक्षी वकील कामिनी महेश्वरी का कहना है कि कांती अपने बेटी के अश्लील हरकत को चुपाने के लिए ये सब कर रहे है कांती का तर्क है कि अगर स्कूल ने अपने पाठ्ठक्रमों में योनो शिक्षा को चामल क्या होता तो उनके बेटी को इतनी गलत जानकारी नहीं मिलती मेसेंजर अकसर कांती को मामले को आगे बढ़ाने के बारे में आप प्रत्धक्ष सला देने के लिए आता है कामिनी एक सेक्स वार्कर को अदालत में बुलाती है जिसका वेटा उसी स्कूल में परता है ये सावित करने के लिए कि स्कूल बहुत है अच्छा है कांती ने विश्या से पूछा कि क्या वो कभी अपने काम का आनद लेती है तो वो कहती है कि उन अग्यानी पुरुशों को एक महिला के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता है और उसके साथ सम्मान के साथ कैसे बभाग किया जाना चाहिए कांती का कहना है कि अगर स्कूल यूबब लड़कों को योन शिक्षा देते है तो उने पता चल जाएगा कि एक महिला के शरीर का सम्मान कैसे करना है फिर वो खहता है कि उसके अपने बेटे को भी उन अग्यानी पुरूशों की तरह नहीं बनना चाहिए जो खुशी के लिए उसके पास आते हैं जिससे पूरा अदालत कक्षा बाक रह जाता है वो उन्हें एक बहादुन्वार शिक्षिका बताते हुए उन्हें नमन करते हैं जैसे ही मावला आगे बरता है कांटी पर्नोग्राफी बलतकार ड्रॉक्स और यह उन्हें शिक्षा के मैद्वों से संगबंदित मुद्य बताते हैं स्कूल के चेर्मैन ने उसे अपना केस वापस लेने के लिए पैसे की पेशकर की है कांटी अपने बेटे की वविश्यक उले कर बावनत तक जाल में पस जाता है और चेक परहस्ताक्षर कर देता है वह इस दुरघटना के सिकार हो जाता है और जाहेता और परिमाशार जाता है, हस्पताल में बुत्त्रियूह सबद्ने आता जो विश्वास खाने के उसके निर्णय की आलोशना करता है और अंत में खुद को वगवान्शिप द्वारा बेजी गई एक दिव्वावविक्ति के रूप में प्रकट करता है वो कांथी को दिखाता है कि उसके प्रयास सामने आ गई है क्योंकि पांडे जी की पूती ने प्रकटालत में ले जा जाता है सुनबाई में विवेक पहली बार पहुंचते हैं और अपने शोद के माध्यम से सावित कि उपनिवेशियो द्वारा ने भारत की शिक्षा प्रणाली को बरबात कर दिया गया है जिसमें वास्त में व्राचिन काल में योन शिक्षा भी सामल थी भीर में से किशोरा गया कर कहते हैं कि ये भी हस्त में थून करते हैं और ये कोई पाप नहीं है जिसमें जर्च का अपना बेटा भी शामल है कांती ने केस जीत लिया क्यूंकि शिक्षा बोर्ट को आदिश दिया गया कि योन शिक्षा को आनिवारिय बनाया जाए और का प्तान दिया जाए और वीविक के स्कूल में वापस लिया जाए कांती ने मेसेंजर को अपने परिवार का पड़ी चाई उस डॉक्टर जिसने उसका इलाज किया की रूप में कराया और मंदीर के बदले उसके हाथ में सारा पैसा देने की पेशकर्ष की तब दूत ने खु लेकर तो अगर आप इसे फरी में देखना चाहते हैं तो नेट्फिक्स पर फ्री में देख सकते हैं अगर आपके पास नेट्फिक्स का सब्सक्रिप्शन है